हेलो दोस्तों, kld classes में आप सभी का स्वागत है। नेपाल के प्रधानमंत्री ने MCC को लेकर बहुत ही बड़ा बयान दिया। उन्होंने कहा कि MCC आने से नेपाल देश की संप्रभुता खत्म नहीं होगी। इस समय नेपाल में MCC को लेकर भारी विरोध प्रदर्शन देखने को मिला। कई राजनीतिक जो पार्टी हैं बड़ी-बड़ी, वो भी इसको सपोर्ट भी कर रही हैं। वहीं कई ऐसी पार्टियां हैं जो इसका विरोध भी कर रही हैं। स्थानीय लेवल पर देखा जाए तो MCC का नेपाल में भारी विरोध देखने को मिल रहा है। तो हम ये भी बात करेंगे कि नेपाल के प्रधानमंत्री जी ने MCC को लेकर क्या कहा और किन बातों को लेकर पूरी तरह से उन्होंने कहा कि अगर MCC नेपाल में लागू नहीं होता है तो इससे नेपाल को ही नुकसान होगा। तो चलिए बात करते हैं कि नेपाल के प्रधानमंत्री जी ने MCC को लेकर क्या कहा। तो सबसे पहले आप समझिए कि MCC होता क्या है। MCC का फुल फॉर्म होता है मिलेनियम चैलेंज कॉरपोरेशन। ये अमेरिका और नेपाल दो देशों के बीच में एक समझौता है। ऐसे प्रोजेक्ट होते हैं उस पर जो बड़ी-बड़ी प्रोजेक्ट होती हैं उस पर दोनों देश मिलकर इस पर पैसा खर्च करके उसे पूरा करते हैं। तो वहीं नेपाल के प्रधानमंत्री केपी शर्मा ओली ने कहा कि MCC मिलेनियम जो चैलेंज कॉरपोरेशन में बहस करने के लिए कुछ भी नहीं है जो नेपाल की संप्रभुता को कमजोर करेगा। सत्तारूढ़ नेपाल कम्युनिस्ट पार्टी, जिसे हम राकपा के नाम से भी जानते हैं, कि केंद्रीय समिति की बैठक के उद्घाटन सत्र में संबोधित वहां पे वो कर रहे थे प्रधानमंत्री जी। उन्होंने कहा कि 500 मिलियन डॉलर जो संयुक्त राज्य अमेरिका दे रहा है, समर्थित अनुदान का किसी और चीज के साथ कोई भी संबंध नहीं। लेकिन कुछ नेता ने जो विरोधी हैं उन्होंने ये बताया कि जब से अमेरिका के अधिकारियों ने नेपाल का यात्रा की तब से विरोध प्रदर्शन इसके साथ साथ बढ़ गया है, क्योंकि सरकार ने दो बातों पर असहमत है। जो केपी शर्मा ओली हैं उनके पूरे जो तंत्र है, लोकतंत्र है, उन्होंने इसको लेकर पूरी तरह से देशवासियों को क्लियर नहीं किया कि उसमें दो चीज़ों पर बहस हो रही है। दो चीज़ों को लेकर यहाँ पे नेपाल में MCC का काफ़ी विरोध देखने को मिला। पहला है आपका शासन, दूसरा है सैन्य रक्षा। इन जो विरोध जो कर रहे हैं उनको ये लग रहा है कि नेपाल सरकार इनका भी समझौता MCC के तहत करे, लेकिन नेपाल सरकार ने पूरी तरह से क्लियर किया। MCC की स्थापना 2004 में हुई थी। नेपाल ने 2012 में MCC को लेकर अमेरिका से समझौता किया। वहीं आईपीएस, आप समझिए कि आईपीएस क्या होता है। आईपीएस का होता है इंडो पैसिफिक स्ट्रेटजी की स्थापना 2017 में की गई थी। प्रधानमंत्री ने जोर देते हुए कहा कि MCC एक ऐसा समझौता नहीं है जो हमेशा के लिए प्रभावी या लागू होगा, बल्कि अधिकतम पाँच वर्षों के लिए ही MCC नेपाल देश में लागू होगा। अगर नेपाल को फायदा होगा तो ये आगे और पाँच साल के लिए आगे लागू रहेगा, नहीं तो वहीं पे इसको हम ख़त्म कर देंगे। इस तरह से उन्होंने पूरी तरह से बात की। अगर परियोजनाएं तब तक पूरी नहीं होती हैं, जो डेट होता है पाँच साल के लिए, अब की बार का जो डेट है वो भी मैं आपको बता देना चाहता हूं कि अभी अगर प्रेजेंट टाइम में नेपाल में अगर MCC लागू होता है वो आपका 29 जुलाई 2025 तक जो भी परियोजनाएं हैं, दो परियोजनाएं हैं अभी हम उसके बारे में बात करेंगे, उसको 29 जुलाई 2025 से पहले पूरा कर लेना होगा, नहीं तो ये MCC जो समझौता है ये ऑटोमेटिक वहीं ख़त्म हो जाएगा। तो यही इन्होंने बताया कि अगर परियोजनाएं तब तक पूरी नहीं होती हैं तो भी यह समझौता पाँच साल बाद पूरी तरह से ख़त्म हो जाएगा।
इसलिए इसे आईपीएस से जोड़कर देखना पूरी तरह से गलत है, क्योंकि जो विरोध कर रहे हैं, जो लोग विरोध कर रहे हैं वो इसे इंडो पैसिफिक स्ट्रेटजी के रूप में उसको मान रहे हैं। केपी शर्मा ओली जी के अनुसार दुनिया में कई ऐसे देश हैं जिनकी अलग-अलग विचारधाराएं होती हैं, जैसे राजनीतिक, सामाजिक और आर्थिक व्यवस्था और क्षेत्रीय और वैश्विक इस तरह से हित होता है। लेकिन नेपाल को उसके राष्ट्रीय हित, प्राथमिकताओं और लाभों के अनुसार अनुदान, सहायता या ऋण मिलता है। कोई भी देश, चाहे वो अमेरिका दे या अन्य देश। उन्होंने कहा कि अगर हम दूसरों के छुपे हुए हितों की तलाश शुरू करते हैं तो हम किसी भी देश के साथ अंतर्राष्ट्रीय संबंध नहीं बना सकते हैं। लोग ये, इन्होंने ये भी बताया कि अगर हम ये सोचें कि MCC से नेपाल को फ़ायदा क्यों हो रहा है या जो अमेरिका है वो क्यों इस तरह से मदद कर रहा है नेपाल का, इसमें क्या अमेरिका का कोई फ़ायदा नहीं होगा। तो इससे इन्होंने कहा कि अगर हम ये सब ये कमियां देखते रहेंगे, अगर इस तरह से देखते रहेंगे तो नेपाल की कोई भी मदद नहीं करेगा, चाहे वो कोई पड़ोसी देश हो, चाहे वो चीन हो, भारत हो, यहाँ तक कि अमेरिका, कोई भी इसकी या नेपाल देश की कोई मदद नहीं करेगा। पीएम ने अंत में कहा कि MCC जो पैक्ट या समझौता हो रहा है, ऐसा कोई भी प्रावधान नहीं है जो नेपाल की संप्रभुता, स्वतंत्रता, विकास प्रक्रिया, जिम्मेदारियों और अंतर्राष्ट्रीय राष्ट्रीय संबंधों पर नकारात्मक प्रभाव डाले। मैं सभी से इस बारे में स्पष्ट होने का आग्रह करता हूं। ये नेपाल के प्रधानमंत्री जी ने कहा कि मैं सभी से इस बारे में स्पष्ट होने का आग्रह करता हूं कि अमेरिकी दूतावास ने इस मुद्दे पर सफाई भी दी है कि MCC को लागू करने में कोई भी समस्या अब नहीं रह गई है। जो भी विरोध प्रदर्शन हो रहा है वो जब उनको समझ में आएगा कि MCC क्या है, उसके बाद वो भी इसका विरोध प्रदर्शन छोड़ देंगे। अगर MCC नेपाल में लागू होता है तो नेपाल व अमेरिका मिलकर 29 जुलाई 2025 तक दो बड़े प्रोजेक्ट पर पूरा करना होगा। सबसे पहला है transmission line for high voltage, ये एक आपको बनाना होगा। दूसरा है रोड मेंटेनेंस, जो भी नेपाल में लगभग 300 किलोमीटर जो हाईवे बनेंगे और उसके साथ साथ जो भी टूटे फूटे रोड है उसको भी मेंटेन किया जाएगा इस MCC के तहत। लेकिन अंत में नेपाल के प्रधानमंत्री जी ने अमेरिका दूतावास की जो बात है उन्होंने सफाई दी थी, वही बात दोबारा दोहराया है। अमेरिकी दूतावास की बात को भी पीएम ने दोहराया कि MCC में कोई सैन्य घटक नहीं है, क्योंकि अमेरिका का कानून सभी देशों के समान है। जिस भी देश से इस तरह से अमेरिका MCC समझौता करता है, सभी जिस तरह से वो देश जहां पे जैसे हमारे नेपाल से समझौता कर रहा है तो नेपाल देश जैसा कहेगा उसी को, उसी जो प्रोजेक्ट है उसको ही उसमें शामिल किया जाएगा, नहीं तो उसको बाहर कर दिया जाएगा। तो वही इन्होंने कहा कि अमेरिका का कानून सभी देशों के लिए समान है। MCC को नेपाल सरकार विकास के अलावा कुछ नहीं मानती है। समझौते को कभी भी खत्म किया जा सकता है अगर कोई गलत फायदा उठाएगा आता है इन रुपयों को जो 500 मिलियन डॉलर नेपाल को मिलेगा इस MCC प्रोजेक्ट के माध्यम से। अगर नेपाल के प्रधानमंत्री ने MCC को लेकर सभी बातों को क्लियर किया कि किस तरह से ये नेपाल के लिए हित में है और जो लोग विरोध कर रहे हैं वो सबसे पहले MCC को समझें कि नेपाल को क्या फ़ायदा हो रहा और अन्य देश को क्या फ़ायदा। अगर हम हर जगह कमियां ही निकालते रहेंगे तो ये हम इस तरह से अन्य समझौते हम अन्य देश से भी कभी भी नहीं कर पाएंगे। तो इस तरह से ये नेपाल की, नेपाल सरकार की बातें थी। इसी प्रकार से बने रहिए, जैसे ही कोई इन्फॉर्मेशन आएगी मैं आपको जरूर सूचित करूंगा। इसी प्रकार से बने रहने के लिए आप सभी दोस्तों का KLD classes की ओर से धन्यवाद।